बिखरे हुए फूलों के ओ, माला बढाने का और धागे के रूप में न जान न पहचान उसके बावजुद भी माला की शोभा बढाने वाले आप सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद देश और दुनिया को लगता है कि यह सफल हुए है लेकिन एक पाँच साल की अखंड एक निश्ट साधना और जिसका लक्ष रहा देश के सामान्य मानवी के जीवन में आशाओ और बढलाओ दोनों संचारित हो अब ये काम का क्रेडिट तो पी-म को मिलता है टीवी पे पी-म दिखता है अख़बार में पी-म दिखता है बदाईया भी पी-म के खाते में जमा होती है लेकिन जब तक कोई टीम नहीं होती है और समर्पी टीम नहीं होती है तब तक सपने कितने ही बहुत सुहाने हो संकल्प कितने ही द्रड क्यों नहो इरादे कितने ही नेक क्यों नहो परणाम मिलना बड़ा मुश्किल होता है परणाम तब मिलता है कि जब आपके पास PM की सोच और हमारे साथियों की सोच की वेवलेंथ मिलती हो और PM जो भी कार काम विचार रखे वो तो एक आज मीटिंग में दस सब्दों में बोलेंगे पंदरा सब्दों में बोलेंगे उसको पकड़ करके उसको एक नीति का रूप देना व्यवस्था का रूप देना इंप्लेमेंटेशन का रोडमेप बनाना उसको लागू करवाना मोनिटरिंग करना यह अपने आप में बहुत बढ़ी लबी प्रोसेस होती है वो तीम के बिना संभव नहीं होता है और इसलिए पांच साल तक जिस इरादे से 2014 में चले थे 2019 तक हमने हमारे मार्ग में जरा भी डाइलूजन नहीं आने दिया डाइबर्जन नहीं आने दिया और डेडिकेशन हम बढ़ाते गए और उसी का परणाम है कि हम अपेक्षाओं को पूरा करते रहें उसी प्रकार से घर में भी एक सभाव रहता है कि तीन बच्चे हो और एकाज़रा अच्छे धंग से कर लेता है तो सब को उसको यह करो हो दो को पर अब उसको कहने से क्या मतलब है जो करता है इसमें बहुत ज्यादा आता है तो लंबे अर्शे के बाद देश को लगा यार यह कुछ कर सकते हैं चलो ट्राय करें इनके पास और उसके कारण वर्कलोर भी बढ़ता आ गया पहले चीठी आती है उसको करा बदले सो गुना ज्यादा चीठी आने लग गई पहले लोग चाहते हैं बहिने में होगा तो चलेगा लेकिन आप चाहते हैं ने जी तीस मिनिट में होना चीए तीस दिन में क्यों आप तो आप बैठें और इसके कारण भी प्रेशर बढ़ा और प्रेशर बढ़ने का कारण नीट विश्वास था आँव विश्वास के कारण प्रेशर बढ़ता है उसकी अनुभूती अलग होती है विश्वास के कारण जब प्रेसर बढ़ता है तो प्रेसर उर्जा में कनवर्ट हो जाता है वो अपने आप एक एनर्जी बन जाता है हम लोग ने अनुभव किया है कि देश में जो हमसे अपने शाओं का प्रेसर बढ़ा उसने बोज नहीं बना वो एक उर्जा में कनवर्ट हुआ आपने भी अपने वेक्ति के जीवन में अनुभव किया होगा कि आप भी पहले की तुलना में जिस पकार से काम करते होए एक नई उर्जा में परिवर्टन आया होगा वो उर्जा आई कहां से कभी हमारी हाँ शाएज अलजीबरा में पढ़ाते थे A प्लस B इन्टू ब्रैकेट स्क्वाइर अब उसको जब खोलते थे तो कहते थे A स्क्वाइर प्लस 2AB प्लस B स्क्वाइर ये 2AB कहां से आया A स्क्वाइर प्लस 2AB प्लस B स्क्वाइर ये जो टूए भी एक एक्स्ट्रा एनर्जी परदा हुई उस ब्रेकेट में से विश्वास के ब्रेकेट में से एक्स्ट्रा एनर्जी परदा हुई जिस एक्स्ट्रा एनर्जी ने हमें अधिक काम करने की ताकत दी फैसले लेने की जिम्मेबारी लेने का एक उर्जा बढ़ा विश्वास ने नया रूप धारन कर दिया और शायद आप में से जो लोग ऐसी चीजों को एनेलसिस करने की आदर रखते होंगे वे अगर इसको अपने जीवन का हिस्सा बना दे तो यह आपके जीवन के बहुत बढ़ी ताकत बन सकते हैं और मैंने अनुभव किया है कि मेरी अपेक्षा से ज्यादा आप समने परिणाम दिया है कि समय की मेरी कल्पना से पहले दिया है और सुचारू से रंग से हो सुचीता से हो इन दोनों पिलर को आपने बराबर पकड़ के रखा है और इसलिए यह पूरी टीम और जो यहां नहीं होंगे आपके साथ काम करने वाल आपके वे सभी अभिनंदन के अधिकारी हैं इसके साथ साथ कि यह काम कर कैसे पाया इसलिए नहीं कि डगर डगर पर कोई लीडर्शिप थी जो आपको लीड करती थी या काम कुरवाती थी कभी भी टिम्स प्रेडूस से आता नहीं एक भीतर लीडर्शिप डवलप होना बहुत जरूरी होता है जहां जो है वहां लीडर्शिप ले रहा है क्या न एक प्रकार से हमारे सक्षेस में do leadership की cumulative effect है हमारे हैau leadership года driving management की दुनिया में शायद leadership को driving force मानते होंगेauसिक भी होगा लेकिन मेरी जो कारशली रही है मेरी सोच रही है वो यह है कि हम कि मल्टी लेयर कि मल्टी डाइमेंशनल लीडर्शिप कालिटी का क्युमिलिटिव इफेक्ट को जीतना जादा बढ़ाते हैं उतनी जादा परिनाम कारिटा होती है अगर हमें पीएमो को प्रभावी बना होना होता तो लीडर्शिपी जीनब लेकिन मेरी सोच पीएमो को प्रभावी बनाने की नहीं है मेरी सोच पीएमो को एफेक्ट एफिजन बनाने की है एफेक्टिव नहीं है कि एक एक चाइन के रूट में रोल होता है जो बहुत परिवर्तन लाता है इफीक्टिव में डगर डगर पर आपको अच्छा मैं जो कहाँ वह मान रहा है करने रहा जो एक प्रेशर में जीते हैं हम नहीं चाहते हैं कि पूरे इतनी बड़े शासन विवस्ता में PMO एफेक्टिव हो हम चाहते हैं PMO एफिशन्ट हो और एफिशन्सी से जो चीजों को गती आती है जो उर्ध्या मिलती है जो प्रणा मिलते हैं उसकी मात्रा बहुत उंची होती है और ये मैंने पिछले 5 साल मे आपके साथ रहते रहते औरूफव किया है आप मेंसे बहुत लोग है जन्हों कई कई प्रधान मंत्री देखें हैं तो निग Len к घृत्र से या कि मैं कई मंत्स देखें हैं लेकिन मैं पहला प्रणा मेंत्र हो कम पैस Maisie क्िस निए आपको देखा है क्योंकि मैं दूसरे ग्रह से यह आया हूँ लेकिन आपने कभी मुझे अकेला पन महसूस नहीं होने दिया कभी काम का बोज मेरे तक आने नहीं दिया आप लोगों के विचार आपके सुझाओ डायरेक इंडायरेक कभी मेरे पास पहुंचे हैं इसने मुझे एक टाकत दी है तो एक प्रकार से मैं और मेरी मेरी सफलता के पीछे या मेरे जीवन के संतोष के पीछे को एक चीज है वो है मैं मेरे भीतर के विध्यार्थी को कुभी मरने नहीं देता हूँ मैं मेरे भीतर के विध्यार्थी को हमेशा जिवित रखता हूँ और मेरे भीतर का विध्यार्थी आप में तो हर किसी को गुरू मानने को तयार होता है आप में तो हर किसी को गुरू के रुपे स्विकार करने को तयार होता है आपके हर सुझाव को स्विकार करने के लिए खुले मन से काम करने वाला होता है और उसने भी मुझे आप लोगों से बहुत कुछ सिखने का आउसर दिया है ये भी अपने आप में मेरे लिए बहुत सवभागे रहा है आप कर पाए आपने बहुत कुछ छोड़ा भी होगा छुटिया नहीं मना पाए होगे घर में बच्ची का जन्मदीन होगा प्रामिस करके निकले होगे कि मैं समय पर आ जाओंगा लेकिन नहीं पहुचपाए होगे फिर भी आप अपनी जिम्मवारियों को पूर्ण करने में कभी भी पीछे नहीं आते तो इसके पीछे आपके परिवार जनों का भी बहुत बड़ा त्याद है बहुत बड़ा योगदान है सुवे नौ से साम को पांच तक के काम करने में शायद परिवार भी सैट हो जाता है लेकिन जहां अनिस्षित्ता है निकलने के बाद कब लोटेंगे पता नहीं है कितने बज़े आएंगे और आने के बाद भी घर में पचास फोन उसी को हेंडल करते रहते हैं परिवार जनों से बात करने का मोका नहीं मिलता है यह आप सब गुज्रे होंगे यह कोई मैं अनुमान से नहीं कहा रहा हूँ बहुत स्वाभाविक है आपके परिवार जनों का भी इस हमारी आत्रा की सबलता में बहुत बड़ी भूमिका है और इसलिए मैं आपके मात्यम से आपके परिवार जनों का भी रदय से बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता साथ यह जिन्दगी तो एक कंटिडूटी होती है लेकिन फिर भी कुछ पढ़ाव आते हैं जो पढ़ाव नए होसले नए रादे, नए संकल्प, नए उर्जा को भर देते हैं यह अवसर भी वैसा ही है यह कोई पहले 5 साल दे, चलो और 5 साल, जी नहीं पहले 5 साल थे थे, अब 5 साल कुछ और हो और कुछ हो, और ज्यादा हो, और कई नवीन हो और नवीन परनव के लिए, नवीन परान चाह, यह मिजाज के साथ हम अपने मन को तयार करते हुए चलें और मुझे विश्वास है कि ये टोली ये तीम उसकाम को पूरी तरह कर पाएगी इन से में काम करते करते कभी कुछ कठिनाई अभी आई होगी मेरी अनुभव हिंता के कांड कठिनाई आई होगी हो सकता है कि मेरे कुछ आगरे के कांड कठिनाई आई होगी और कठिनाई एक ऐ तो यह लोड मल्टिपल हुआ हो आपको लेकिन उसका उद्गभ भी तूबह रहा हूँ उसके करना आप लोगों को जासुविदा हुई फिर भी आप डटे रहें यह मेरे लिए भाद गर्व की बात है मैं फिर एक बार आप सब का रुदही से अभार वेक्ट करता हूं और नए उर्जा नए उमंग नए उत्सा नए संकल्प के साथ आगे बढ़ने के लिए यही से हम संकल्प करके चलें बहुत बहुत धन्यवाद